kargil vijay diwas के उपलक्ष्य में सभी देशवासियों को मेरी बहुत बहुत हार्दिक शुभकामनाएं। एक सैनिक किस तरह से संघर्ष करता है, एक सैनिक की विजय गाथा क्या होती है, एक सैनिक की जीवन यात्रा क्या होती है, मैं कुछ पंक्तियां आपके बीच पढ़ता हूं, सुनेगा। एक नौजवान संगीन उठाए सीमा पर डट जाता है, खूंखार दरिंदों के हाथों टुकड़े टुकड़े कट जाता है, पर चौखट, देहरी, दरवाजे सब आस लगाकर बैठे हैं। एक सैनिक का शव आया, राजनीति के, पत्रकारिता के, व्यवसाय के बहुत बड़े लोग उसके दरवाजे पर पहुंचे। उसकी विधवा ने, एक सैनिक की पत्नी ने जो मजमा देखा, जिस तरह से लोगों की आंखें देखी, मैंने उसकी शहीद की पत्नी की आंखों में झांक कर ये चार पंक्तियां लिखी। वो पंक्तियां पढ़ता हूं, सुनेगा। साहब, एक जब सैनिक शहीद होता है तो केवल एक सैनिक शहीद नहीं होता, कितने लोग उसके साथ चले जाते हैं। सुनेगा कि सो गया नसीब मांग का गया सिंदूर, और नंगे नौनिहालों की लंगोटियां चली गईं। सो गया नसीब मांग का गया सिंदूर, और नंगे नौनिहालों की लंगोटियां चली गईं। भाई की पढ़ाई गई, बाप की दवाई गई, दोनों छोटी बेटियों की चोटियां चली गईं, दोनों छोटी बेटियों की चोटियां चली गईं। तो कैसा विस्फोट था कि एक पल भी न लगा, पूरे ही शरीर की बोटियां चली गईं। आपके लिए तो एक आदमी गया हुजूर, किंतु मेरे घर की तो रोटियां चली गईं। आपके लिए तो एक आदमी गया हुजूर, किंतु मेरे घर की तो रोटियां चली गईं। एक सैनिक, एक किसान का बेटा, एक मजदूर का बेटा जो सरहद पर संगीन लेकर खड़ा होता है, चार पंक्तियां उसके सम्मान में पढ़ता हूं कि खेत खलिहान गांव गली में पले हुए हैं, शोषितों के पांव की बिवाई बन जाते हैं। खेत खलिहान गांव गली में पले हुए हैं, शोषितों के पांव की बिवाई बन जाते हैं। शाम को कभी जो यार दोस्तों में बैठते हैं, हरिवंश राय की रुबाई बन जाते हैं, हरिवंश राय की रुबाई बन जाते हैं। तो घर में कभी जो कष्ट दीख पड़ता किसी पे, पूरे परिवार की दवाई बन जाते हैं। किंतु कोई देश पे निगाह टेढ़ी डाल दे तो सारा काम छोड़ के सिपाही बन जाते हैं, सारा काम छोड़ के सिपाही बन जाते हैं।